नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india. मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं पहली खबर के साथ। मामला अमेठी के जामो थाना क्षेत्र के दखिनवारा गांव से है, जहां पंद्रह अगस्त से पहले बड़ी साजिश का भंडाफोड़ हुआ है। यहां एक घर में गोला बारूद बनाने का काम किया जा रहा था। गोला बारूद बनाने के दौरान शाम के लगभग छह बजे घर में जबरदस्त विस्फोट हुआ। हादसे में एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल का इलाज निजी अस्पताल में चल रहा है। आपको बता दें कि मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम को गोला बारूद जैसे कुछ अहम सबूत भी मिले हैं।
देखिए, कल शाम को थाना जामो के दक्षिणवारा गांव में एक विस्फोट सूचना मिली थी। पुलिस टीम ने जांच किया तो घर वालों ने बताया कि ये सिलेंडर में विस्फोट हुआ है, जिससे ये घटना हुई। आज पुनः बी डी एस टीम को बुला के, फील्ड टीम बुला के और थाने की टीम द्वारा पुनः जांच की कायदे से, तो ये जानकारी हुई है कि सिलेंडर में विस्फोट नहीं था, यहाँ पटाखों में विस्फोट हुआ था। चूँकि इनके पास कोई लाइसेंस नहीं था पटाखा रखने का, बनाने का, बेचने का, अतः इनके विरुद्ध थाना जामो पर विधिक कार्रवाई अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है और अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। और इसके साथ साथ समस्त जनपद के थानों को ये निर्देश दिए गए हैं कि जांच कर लें और कहीं ऐसा कोई इलीगल पटाखे बनाने का, बेचने का या रखने का कोई काम होता है तो उनके विरुद्ध कार्रवाई करें। इसके साथ ही साथ जो वैधानिक लाइसेंस वाले हैं उनके भी लाइसेंस चेक करके और उनको सत्यापन करने के लिए बताया जा रहा है।
खबर अमेठी के शुकुल बाजार थाना क्षेत्र के दयाल किचनी गांव से है, जहां कल देर शाम एक युवक का शव पेड़ से लटका हुआ मिला। मामले को लेकर परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर एटा से है, जहां थाना रिजोर क्षेत्र के चपरई गांव के पास एक बोलेरो कार ने कुछ कांवरियों को बुरी तरह रौंद दिया। इस घटना में एक की मौत हो गई और तीन घायल है। सूचना पाकर पहुंची पुलिस टीम ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही घायलों को इलाज के लिए मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। अगली खबर श्रावस्ती के इकौना थाने के भगवानपुर बनकटवा से है, जहां मामूली कहासुनी में महिला गुटों ने एक महिला की जमकर पिटाई कर दी। महिला की हालत गंभीर होने पर उसे जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आपको बता दें कि मामले को लेकर परिजनों ने आरोप लगाया है कि पुलिस और विपक्षी दलों की साठगांठ के चलते कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। घटना यू पी के फतेहपुर जिले के खागा कोतवाली क्षेत्र से है, जहां एक फर्नीचर कारोबारी की फिरौती नहीं देने पर अपहरण कर उसकी हत्या कर दी गई। हत्यारों ने शव को यमुना नदी में फेंक दिया। इसके बाद लखनऊ से आई एस डी आर एफ समेत एक्सपर्ट गोताखोर की मदद से शव को ढूंढ निकाला गया। आपको बता दें कि घटना का मास्टरमाइंड मृतक के दोस्त और उसके साथियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
मामला श्रावस्ती थाना क्षेत्र इकौना के पटखौली मौहारी गांव से है, जहां गांव के ही एक युवक ने एक विधवा के साथ दुष्कर्म करने की कोशिश की। शोर सुनकर बचाने आई विधवा के सास की युवक ने बड़ी बेरहमी से पिटाई कर दी, जिसके चलते उसकी हालत गंभीर हो गई। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और इलाज के लिए दोनों महिलाओं को सी एच सी इकौना भेज दिया गया। खबर बुलंदशहर से है। शासन के निर्देशानुसार कलेक्ट्रेट सभागार में जन सुनवाई पोर्टल के संबंध में कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में अपर जिलाधिकारी विवेक कुमार मिश्र, सी एम ओ डॉक्टर विनय कुमार सिंह के साथ विभाग के अन्य अधिकारी मौजूद रहे। आपको बता दें कि जिलाधिकारी चंद्र प्रकाश सिंह ने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि जन सुनवाई पोर्टल पर मिलने वाली शिकायतों का निस्तारण समयबद्ध तरीके से किया जाए। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर बुलंदशहर से है, जहां वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक श्लोक कुमार सिंह ने थाना खुर्जा देहात का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान कार्यालय के साफ सफाई और थाना क्षेत्र में अपराधों पर सख्ती बरतने के साथ महिला संबंधी अपराधों पर रोकथाम और यातायात के नियमों को विशेष रूप से पालन करने को लेकर आवश्यक निर्देश दिए।